हे वाईटीपीएन्स की हाल चाल, welcome back to the channel. दोस्तों रिपब्लिक डे और Valentine day बहुत ही नजदीक है, ऐसे में आप लोगों के लिए बहुत ही स्पेशल manali पैकेज लेकर के YTBHARAT channel पर मैं फिर से आ गया हूं। आपको आज बताऊंगा manali बाय वॉल्वो तेरह हजार पांच सौ रुपए फॉर हनीमून इंक्लूजन के साथ एक कपल के लिए, manali बाय वॉल्वो ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे दो लोगों के लिए, चाहे फैमिली हो या फ्रेंड में हो। थ्री नाइट्स manali का ये पैकेज होने वाला है जिसमें प्लस टू नाइट्स आपकी वॉल्वो में बीतेंगी। होटल डिटेल के बारे में बात करें तो Manali out town, Manali hotel या शारदा क्लासिक में से दो आपको कैटेगरीज के होटल प्रोवाइड किए जाएंगे। दोनों ही बहुत ही जबरदस्त प्रॉपर्टी हैं manali के अंदर और मॉल रोड के बहुत ही पास हैं। अब बात कर लेते हैं डे वाइज आइटनरी के बारे में। डे वन पर आप दिल्ली से manali के लिए निकलेंगे, वॉल्वो के थ्रू ओवरनाइट जर्नी होगी। दिल्ली से manali लगभग सात सौ अस्सी किलोमीटर का रास्ता है, ग्यारह से बारह घंटे लेता है। उसके बाद डे टू की बात करें तो आप पहुंचेंगे सुबह लगभग सात से दस बजे के बीच में, डिपेंड करता है वेदर के ऊपर। और आजकल जो टाइम चल रहा है वो पता ही आपको, कभी भी फॉग हो जाती है, तो फॉग के अंदर डिले तो होना ही होना है। अगर फॉग कम होगी तो आप आराम से सुबह सात बजे से लेकर के नौ बजे के बीच में पहुंच जाएंगे और फॉग होगी तो ग्यारह से बारह बज सकते हैं। उसके बाद जब आप वहां पहुंच जाएंगे तो आपको कैब का ड्राइवर पिक कर लेगा Manali Volvo local bus stand से। उसके बाद लेकर के आपको जाएगा सीधे चेक इन करवाएगा होटल में। होटल में चेक इन कराने के बाद आप फ्रेशन अप हो जाइए और उसके बाद आप हाफ डे की लोकल साइट सीइंग के लिए रेडी हो जाइए। जो लोकल साइट सीइंग होती है वो मॉल रोड के लगभग पांच किलोमीटर के अंदर अंदर होती है, जिसमें आपको लोकल साइट सीइंग प्लेसेस के बारे में बताने जा रहा हूं। वशिष्ठ हॉट स्प्रिंग टेम्पल के नाम से वहां पर एक जगह है, वहां पर आप जाएंगे, दर्शन करेंगे, स्नान भी कर सकते हैं। Van Vihar club house, Hong Kong market, Tibetan monastery and Tibetan temple, ऐसी बहुत सुंदर जगह है मॉल रोड के आसपास जिनको आप एक्सप्लोर करेंगे हाफ डे के लिए। उसके बाद वापस आ जाइए, गाड़ी आपको ड्रॉप कर देगी आपके होटल पर। होटल पर ड्रॉप करने के बाद आप वापस वहां पे रेस्ट करिए, घूमना फिरना है तो घूमिए फिरिए होटल के आसपास, एंजॉय करिए। और कभी भी स्नोफॉल पड़ सकती है, सबसे बड़ी बात यह है इस टाइम जो टाइम है ना manali के अंदर पूरा जन्नत है, हर जगह बहुत ही अच्छी स्नोफॉल पड़ी हुई है। और अगर लाइव स्नोफॉल नहीं भी मिलेगी तो आप नेक्स्ट जो आपका डे थ्री होने वाला है जन्नत के अंदर आप जाएंगे सोलांग वैली manali के। और उस दिन आपको क्या करना होगा ध्यान रखिएगा, सुबह सुबह जल्दी अर्ली मॉर्निंग उठ जाइए, ब्रेकफास्ट कर लीजिए, आपको पैकेज में पहले से ही इंक्लूडेड है। थ्री नाइट्स के लिए आपका ब्रेकफास्ट और डिनर दोनों ही इंक्लूडेड है। अब बात होती है लंच की, तो लंच टाइम पर आप मोस्टली बाहर ही रहते हैं, इसलिए आपको लंच इंक्लूडेड नहीं होता। किसी भी ट्रैवल कंपनी से अगर आप इस पैकेज को ले लेते हैं तो आपका सिर्फ ब्रेकफास्ट और डिनर ही इंक्लूडेड हो जाता है। इसके साथ साथ मैं आपको वीडियो के लास्ट में कस्टमर का रिव्यू भी दिखाने वाला हूं, जो इस पैकेज को लेकर के, जो इस ट्रैवल कंपनी के थ्रू पैकेज लेकर के जो क्लाइंट जा रहे हैं उनका क्या रिव्यू है इस कंपनी के बारे में, वो आपको मैं दिखाऊंगा। बहुत ही ज्यादा सेटिस्फाइड है, ये आपको क्लियर कट वहां पर दिखाया जाएगा और क्या क्या फैसिलिटी मिल रही है, कुछ फोटोग्राफ्स और वीडियो के माध्यम से भी आपको इस वीडियो में दिखाने की कोशिश करूंगा YTBHARAT channel पर। Manali सोलांग वैली डे थ्री पर जब आप जाएंगे ब्रेकफास्ट करने के बाद लगभग पंद्रह किलोमीटर का रास्ता है, एक से डेढ़ घंटे में आपका ये हो जाएगा कवर। उसके बाद वहां पर पहुंच करके आप बहुत इंजॉय करेंगे। एक पूरी वैली है जो आप देख भी रहे होंगे वीडियो में, आपको देखने को मिल रहा है। स्पोर्ट्स एक्टिविटी वहां पर कर सकते हैं, लाइक स्नो स्कूटर कर सकते हैं, स्कीइंग कर सकते हैं, पैराशूटिंग कर सकते हैं, पैराग्लाइडिंग, जॉर्बिंग, बहुत कुछ चीजें हैं वहां पर। जिपलाइनिंग भी आप कर सकते हैं, टायर राइड होती है वो भी करिए। और ये पूरे दिन का आपका टूर होता है। बहुत सारे आप लोग पूछते हैं कि कितना, कहीं ऐसा नहीं होगा कि आपका जो कैब ड्राइवर है बस ले जा बोले कि एक घंटे वापस आ जाइए, ऐसा कुछ नहीं है। फुल डे का एक टूर होता है। फुल डे का मतलब ये होता है लगभग दस बजे से लेकर के और शाम के पाँच बजे तक। तो लगभग आप शाम को वापस इसी टाइम के करीब लौटेंगे वापस और होटल में चेक इन करके आपका अगर Honeymoon Package है तो कैंडल लाइट डिनर कर लीजिए और Non Honeymoon Package है तो नॉर्मल आप डिनर कर लीजिए। डिनर की फैसिलिटी मैंने पहले बताया इंक्लूडेड होगी। ओवरनाइट स्टे करिए, एंजॉय करिए। और इसके बाद डे फोर पर आपका टूर जो होने वाला है सेक्रेड होने वाला है और बहुत ही सुंदर वादियों में आप जाएंगे। इसके लिए डे फोर पर आप निकलेंगे manali से होते हुए कुल्लू, उसके बाद मणिकरण गुरुद्वारा और रास्ते में पार्वती रिवर का जो बहुत ही सुंदर मनोरम दृश्य है उसको भी आप इंजॉय कर पाएंगे, फील कर पाएंगे। दोस्तों मणिकरण के बारे में आपको बता देता हूं, खास करके हमारे सिख भाइयों के लिए ये बहुत ही सेक्रेड प्लेस है। यहाँ पर गुरुद्वारा है, गुरुद्वारे के अंदर ही वर्ल्ड का सबसे हॉट स्प्रिंग वाटर का पूल मिलेगा, जहां पर आप स्नान करके, ध्यान करके आप जाइए गुरुद्वारे में बाबा जी के दर्शन करिए। लंगर प्रसाद बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है और वहां पर रहने की भी फैसिलिटी फ्री ऑफ कॉस्ट होती है। अगर आप कभी कोई परेशानी आ जाए तो वहां पर फ्री ऑफ कॉस्ट रह सकते हैं, लेकिन डिपेंड करता है सीजन या नॉन सीजन में। सीजन में तो बहुत भीड़ आती है तो रहने के लिए कम फैसिलिटी मिलेगी। ये मैंने आपको एक्स्ट्रा चीज बताई। उसके बाद मणिकरण में आप दर्शन करिए और वापस लौटते टाइम कुछ जगहों पर आप विजिट कर सकते हैं। कुल्लू मार्केट जा सकते हैं, Kullu shawl factory, sale outlet, Angora farm, Vaishno Mata temple, Parvati river के पास आप जब आप वापस जब आएंगे तो रास्ते में कोशिश करिएगा कि जो कसोल का आउटर पार्वती रिवर है उसके जो बीच में कहीं-कहीं पर आपको ब्रिजेस दिखाई देंगे, जो बहुत ही सुंदर ब्रिजेस है, आप देख भी रहे होंगे वीडियो में। वहां पर जाकर के आप रुक करके कुछ फोटोग्राफ्स क्लिक करा सकते हैं। बहुत ही जबरदस्त फोटोग्राफ होती है, लेकिन नदी के किनारे फोटोग्राफ क्लिक करवाते समय ध्यान रखिएगा आपका पैर फिसल भी सकता है, तो इस तरह की मिस हैपनिंग से बचिएगा। उसके बाद शाम को आप वापस पहुंच जाएंगे manali. पिचासी किलोमीटर का लगभग ये रास्ता है manali से कुल्लू मणिकरण का, और वापस आपको पिचासी किलोमीटर ही आना होगा। ओवरनाइट स्टे करिए, खाना पीना खाने के बाद, और नेक्स्ट डे रेडी हो जाइए बहुत ही सुंदर मेमोरीज के साथ वापस दिल्ली लौटने के लिए। लेकिन दिल्ली लौटने से पहले आपके लिए जरूरी इंस्ट्रक्शन मैं देता हूं। इस दिन आप क्या करिए, सुबह जल्दी उठ जाइए, ब्रेकफास्ट करिए। ब्रेकफास्ट करने के बाद जल्दी जल्दी सामान पैक करके आप होटल के लॉकर रूम में डिपॉजिट कर दीजिए।
और निकल जाइए मॉल रोड पर। अगर होटल वॉकिंग है तो वैसे तो वॉकिंग है, आप जा सकते हैं एक डेढ़ किलोमीटर की यात्रा करके मॉल रोड पे जाइए, शॉपिंग करिए, फैमिली के लिए, फ्रेंड्स के लिए कुछ भी लेना चाहते हैं यादगार के तौर पर तो ले सकते हैं। शॉपिंग करके आप वहां पर वापस लौट जाइए लगभग तीन चार बजे के आसपास, और वापस लौटने के बाद आप होटल पे रिसेप्शन में बोल दीजिए कि आप आ चुके हैं। गाड़ी आपको जो इस पैकेज में इंक्लूडेड है वो आपको पिकअप करेगी, पिकअप करके ड्रॉप कर देगी manali वॉल्वो बस स्टैंड पे। लगभग चार से पाँच, साढ़े चार, पाँच, साढ़े पाँच के बीच में आपकी वापस वॉल्वो बस होती है। जा करके उसको चेक करके आप वहां पर चेक इन कर लीजिए, बस में बैठ जाइए और बहुत ही सुंदर सफर यहां पर आपका वापस डे सिक्स पर आकर के खत्म हो जाता है। दिल्ली आप पहुंचेंगे लगभग सात से आठ के बीच में। थोड़ा सा डिले अगर होगा तो अगेन वही सर्दियों का मौसम चल रहा है, फॉग की वजह से। अब आपको बता देते हैं पैकेज में क्या क्या इंक्लूडेड है उसके बारे में बता देते हैं। Three night stay in hotel, three breakfast, three dinner included during the stay, sightseeing tour जो भी आपका होगा सोलांग वैली का, कुल्लू मणिकरण का, लोकल, ये सब प्राइवेट व्हीकल से होने वाला है, कोई भी शेयरिंग कैब आपकी नहीं होने वाली है। इसके बाद आपको पिक एंड ड्रॉप की भी फैसिलिटी मिलेगी और to Manali Delhi semi sleeper Volvo tickets भी आपको दी जाएंगी। ये तो जो चीज़ थी वो थी ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे की। अगर आप Honeymoon Package लेते हैं तो उसका अंदर आपको candle light dinner, flower bed decoration, honeymoon cake, ये जैसी फैसिलिटी आपको प्रोवाइड की जाएंगी। आपको अगर कुछ भी बुकिंग करानी है तो यहाँ पर मैं ट्रैवल कंपनी का नंबर और नेम वीडियो के टाइटल में और डिस्क्रिप्शन में देने जा रहा हूँ, जाकर के कॉल कर लीजिए, पैकेज को बुक करवा लीजिए और बहुत ही सुंदर मेमोरीज के साथ, बहुत ही अच्छी फैसिलिटी के साथ अपने पैकेज को पूरा कर लीजिए। आगे आप इस वीडियो में देखिए इस पैकेज के अंदर प्रोवाइड की जाने वाली कुछ फैसिलिटीज के वीडियोस, फोटोग्राफ्स और क्लाइंट्स के बहुत ही जेन्युइन रिव्यू, जिसको देख करके आप समझ जाएंगे कि इस ट्रैवल कंपनी से आपको पैकेज क्यों लेना चाहिए ही चाहिए। मिलते हैं YTBHARAT के इस तरह के बहुत ही अगले इंटरेस्टिंग एंड इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।
आप लोग देख रहे हो ये सारा नज़ारा, ये सिर्फ और सिर्फ गौरव भाई की वजह से पॉसिबल हुआ है। और यही वो होटल है जहाँ पे हम ठहरे हुए हैं। Thank you so very much Gaurav भाई, जो आपने अरेंजमेंट किया था तीन दिन का। तीन दिन तो पता ही नहीं चले कैसे निकल गए। और स्पेशली हमारे मैडम का रिव्यू सुनो अभी देखो। हाँ।
मुझे वो सोलांग वाला एक्सपीरियंस बहुत पसंद आया है। मैंने पहली बार ही सब कुछ एक्सपीरियंस किया है। It was really worth the thing. बहुत ही अच्छा लगा है मुझे।
और सबसे बड़ी बात पता है, उस दिन हमें थोड़ा सा कैब ड्राइवर की तरफ से थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ था। सो जैसे ही हमने गौरव भाई को बोल दिया एक बार कि भाई ऐसा ऐसा है, थोड़ा सा कैब ड्राइवर की तरफ से प्रॉब्लम है, वेरी नेक्स्ट मिनट उन्होंने हमारा कैब ड्राइवर ही चेंज करवा दिया है। और ये मानो ऐसा हुआ कि हमको भी पता नहीं चला, बैक एंड पे कैब ड्राइवर चेंज भी हो गया और नेक्स्ट वाला जो कैब ड्राइवर आ गया उस वो बहुत बहुत बढ़िया बंदा था और उसने हमको कुल्लू वुल्लू इतने अच्छे से घुमा दिया। हम शॉल फैक्ट्री वगैरह घूमे सिर्फ और सिर्फ गौरव भाई की वजह से। अब ऐसा लग रहा है कि ये ख़त्म ही ना हो जल्दी से, सच में। और ये एक बात और बता रहा हूँ, सब गोरे गोरे लगते हैं इधर आने के बाद। <laughs> ये देखो ये। <laughs> अब मैं तो चमक पे उठाऊँ। थैंक यू गौरव भाई, thank you so very much.
Thank you, thank you.
Subscribe कीजिए YTBHARAT channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो, और वो भी बिल्कुल फ्री में।